अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. तो फिर लेकर आ गई हूँ किचन के नए नए आइडियाज़, टिप्स एंड ट्रिक्स जो आपको बेहद पसंद आएगी। मेरी हमेशा से यही कोशिश होती है कि मैं आपके साथ में कुछ नया शेयर करूँ। तो उससे पहले चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। तो टिप्स नंबर वन मेरी ये है ना फ्रेंड्स कि देखिए जैसा ऐसा होता है ना एक कि विंटर में ना जो बटर है ना वो हार्ड हो जाता है। तो आप एक जैसे नाइफ़ की हेल्प से बटर लगाते हो तो बहुत ज़्यादा ज़्यादा बटर लगता है, मक्खन बहुत ज़्यादा लगता है। तो एक ऐसी ट्रिक मैं आपके साथ में शेयर करूँगी कि मक्खन इजीली लग जाएगा और बहुत कम लगेगा। तो देखिए क्या करना है, बस अब मक्खन को उठाना है और ऐसे आपको टोस्ट वगैरह पे ऐसे लगा देना है। तो बहुत आसानी से जल्दी जल्दी भी मक्खन लग जाएगा और बहुत कम मक्खन लगेगा। यहाँ पर आपको नाइफ़ की हेल्प की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप एकदम आसानी से मक्खन लगा सकते हो, कम मक्खन लगेगा और जल्दी जल्दी लग जाएगा। तो बेस्ट टिप्स हैं, आपको बेहद पसंद आएगी, आप भी इसी तरीके से कीजिए। तो मक्खन को मैं क्या करती हूँ ना, विंटर में अब फ्रिज में नहीं रखती हूँ, इसे मैं बाहर ही रखती हूँ। अब टिप्स नंबर टू मेरी ये है ना कि कभी कभार हमें कूटी हुई काली मिर्च की ज़रूरत पड़ जाती है। तो जब हम इसे कूटते हैं ना तो ये उड़ कर गिर भी जाती है, फैल जाती है हमारे किचन के काउंटर पर। तो बेस्ट आइडिया है कि आप उसे एक कॉटन के कपड़े पर ऐसे रख दीजिए और कपड़े को फोल्ड करके एक बेलन की हेल्प से टैप टैप कर दीजिए, तो बहुत इजीली आपकी काली मिर्च वो क्रश हो जाएगी। आसानी से आप इसे कूट सकते हो, बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगी और बहुत इजीली ये अच्छे से क्रश हो जाती है। बेस्ट आइडिया है काली मिर्च को कूटने का, आपको भी ये बेहद पसंद आएगा, आप भी इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब देखिए मसालों से रिलेटेड मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप जब भी मसाले कंटेनर में रखें तो उतने ही रखें जितने हफ्ते में आप इस्तेमाल कर सकें, एक हफ्ते में। और क्या कीजिए, थोड़ा सा नमक उसमें ऐड कर दीजिए और इसे एयर टाइट कंटेनर में रख दीजिए। इससे मसाले सिलेंगे भी नहीं, ख़राब भी नहीं होंगे। एक हफ्ते के हिसाब के मसाले आप अपने डिब्बे में रखिए, उससे ज़्यादा मत रखिए। बेहतर तरीका है मसालों को फ्रेश रखने का, नमक मिलाकर रखिए, बेस्ट आइडिया है, बिल्कुल भी मसाले ख़राब नहीं होंगे। अब देखिए यहाँ पर मैंने फिर से एक कॉटन का कपड़ा ले लिया है और उसमें मैं ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून से भी कम चावल। सादे चावल हैं, साबुत चावल हैं, कच्चे चावल हैं, बस एक चम्मच लिया है मैंने। और इसका ना मैं एक ऐसे पोटली तैयार करने वाली हूँ, जैसे कि आप देख सकते हो। अब इसको मैं क्या करूँगी, अच्छे तरीके से फोल्ड करके ना रबड़ बैंड लगा लूँगी। ठीक है, जैसे कि मैं लगा रही हूँ, बहुत ही छोटी सी आपको पोटली तैयार करना है। अब इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है ना, हम इसको काट देंगे। देखिए इतना एक्स्ट्रा है, हम इसे काट देंगे। तो देखिए कितनी खूबसूरत सी पोटली बनकर तैयार हो गई है। ऐसे हम और भी ढेर सारी पोटलियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। अब मैं क्या करूँगी ना, इसे मैं शक्कर के डब्बे में रखूँगी। शक्कर में बहुत जल्दी सीलन आ जाती है, शक्कर गीली हो जाती है तो बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। तो बेस्ट आइडिया है आप चावल की पोटली बनाकर शक्कर में रख दीजिए, शक्कर बिल्कुल भी सीलेगी नहीं, भीगेगी नहीं, ख़राब नहीं होगी। इसी तरीके से आप नमक में भी रख दीजिए, क्योंकि नमक भी बहुत जल्दी सील जाता है, गीला हो जाता है। तो बेस्ट आइडिया है नमक में भी आप चावल की पोटली रख दीजिए, नमक फ्रेश रहेगा। अब फिर से मैंने एक कपड़ा ले लिया है और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून से भी कम नमक। अब मैं नमक की पोटली एक तैयार कर लूँगी बहुत अच्छे तरीके से। इस पर भी मैं लगा दूँगी रबर बैंड और एक बहुत ही छोटी सी पोटली मैंने तैयार की है। बहुत कम नमक लिया है, हाफ टेबल स्पून से भी कम लिया है। अब इसका भी जो एक्स्ट्रा पार्ट था हम उसे काट लेंगे। तो बेस्ट आइडियाज़ एंड टिप्स मैं आज आपके साथ में शेयर करूँगी जो आपको बेहद पसंद आएंगे। अब मैं इसे राजमा के अंदर रख दूँगी। इससे राजमा में ना बिल्कुल भी कीड़े नहीं लगेंगे, राजमा एकदम फ्रेश रहेगा, सीलेगा भी नहीं। बेस्ट आइडिया है राजमा को फ्रेश रखने का। मसूर की दाल में भी रख दूँगी क्योंकि इसमें भी कभी कभार घुन आ जाते हैं। नमक रख दीजिए, मसूर की दाल भी आपकी एकदम फ्रेश रहेगी। अब देखिए यहाँ पर मैंने ली है चने की दाल। एक बात को ध्यान रखिएगा, चने की दाल में बहुत जल्दी कीड़े लग जाते हैं, घुन लग जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो जिन हिस्सों में घुन लग गया है उसे निकाल के फेंक दीजिए और इसमें रख दीजिए नमक की पोटली और साथ ही आप इसमें तेज़ पत्ता को अच्छे से तोड़कर और इसमें दबा कर रख दीजिए। बेस्ट आइडिया है चने की दाल को फ्रेश रखने का, कीड़े मकोड़ों से बचाने का। अब देखिए यहाँ पर मैंने उड़द की दाल ली है, इसमें मैं सिर्फ तेज पत्ता रखूँगी। छोटे-छोटे टिप्स होते हैं जो आपके बहुत ज़्यादा काम आते हैं, आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिए। अब देखिए यहाँ पर मैंने एक अदरक ले ली है। अब यहाँ पर मैंने देखिए अदरक ली है, अदरक को ना मैं पील कर लूँगी, इसका जो छिलका है उसे मैं हटा लूँगी। बहुत अच्छे तरीके से आपको इसे हटा लेना है और हटाने के बाद आपको इसे अच्छे तरीके से ना वॉश भी कर लेना है। बहुत बेहतरीन टिप्स मैं आज आपके साथ में शेयर कर रही हूँ जो आपको बेहद पसंद आएगी और आप भी इसे ज़रूर ट्राई करके देखेंगे, आप भी ट्राई करके देखेंगे। तो देखिए मैंने इसे पील आउट कर लिया है। अब मैं क्या करूँगी, इसे ना मैं कद्दूकश कर लूँगी अच्छे तरीके से। बहुत ही बारीक तरीके से मैं इसे कद्दूकश कर रही हूँ। जितनी भी अदरक है सारी हमें कद्दूकश कर लेनी है। बस छोटा सा ही टुकड़ा लिया है, आप चाहे तो सिर्फ एक इंच का टुकड़ा लीजिए। मैंने यहाँ पर वीडियो बना रही थी तो दो इंच का टुकड़ा लिया है। तो देखिए मैंने इसे कद्दूकश कर लिया है। अब मैंने एक छोटा सा बाउल ले लिया है, इस पर मैं रख दूँगी कॉटन का कपड़ा। मैं क्या करूँगी, इसके अंदर जितना भी जूस था ना सारा का सारा जूस मैं निकाल लूँगी। तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियोस को शेयर कीजिएगा। लाइक के बटन पर भी क्लिक कीजिएगा ताकि मैं मोटिवेट हो सकूँ। देखिए मैंने जूस निकाल लिया और अब मैंने इसमें जो है हाफ़ लेमन जूस ऐड कर दिया है और हाफ़ लेमन जूस मैं इसमें ऐड करने के बाद इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। अब मैंने एक बाउल और ले लिया है और उसमें मैं सिर्फ वन टेबल स्पून यहाँ पर जो हमने जूस तैयार किया है ये लूँगी। अब इसमें आप जो भी पेस्ट जिससे दांतों को ब्रश करते हैं, कोलगेट हो या बबूल हो, जो भी आप वो यहाँ पर ले लीजिए और इसे अच्छे तरीके से आप मिक्स कर लीजिए। देखिए जिस तरीके से मैं कर रही हूँ, बस इस तरीके से आप अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लीजिए। बहुत बेस्ट आइडियाज़ मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। इससे आपके बहुत ज़्यादा पैसे जो है सेव होने वाले हैं, बहुत ज़्यादा पैसे बचने वाले हैं। अब मैं क्या करूँगी, <clears throat> इसमें मैंने ब्रश पर रख दिया है। अब इससे आप अपने दांतों को ब्रश कीजिए। इससे क्या होगा ना, आपके दांत जितने भी पीले होंगे ना, बेकार पीले हो गए होंगे, एकदम सफ़ेद मोतियों की तरह चमक उठेंगे आपके दांत। तो इस टिप्स को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। I hope आपने वीडियो को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया होगा। Thanks for watching.